समण संघ में आता है व्यक्ति, समण संघ को कहता है मैं समझ गया, समझ गया, समझ गया, और संघ के हिसाब से व्यवहार करता नहीं और व्यवहार कर जाता है संगठन के हिसाब से और परिणाम मांगता है संघ के। अरे जब कर्म करोगे संगठन के हिसाब से तो संघ के परिणाम कहाँ से आएंगे? संघ के हिसाब से कर्म करोगे तो संघ के परिणाम आएंगे, और संगठन के हिसाब से अगर काम करोगे तो फिर संगठन के परिणाम आएंगे। तो संघ के हिसाब से करो, तो यानी कि संघियों को भी अपनी अविद्या दूर करनी चाहिए। और सबसे बड़ा अविद्या का दूर करने का जो उनका पैमाना है वो यही है कि उनको समता की और समानता की दृष्टि, यानी सम्यक दृष्टि, सम्यक दृष्टि खोल लेनी चाहिए अपनी, और सबको समानता से देखना चाहिए, चाहे वो कैसे भी संत हैं, चाहे कैसे भी मत हैं, चाहे कैसा भी रिलीजन है, चाहे कैसा भी मजहब है, उनको देखे, बारीकी से देखे कि ये क्या चीज़ है, क्या नहीं है, इससे हमें क्या लाभ है, क्या नहीं है। जब व्यक्ति छोटी जानकारी के हिसाब से अविद्या होती है, उसको अविद्या का मतलब इग्नोरेंस होती है, और उसके आधार पे, और जब उसमें ऊपर उसके ऊपर राग बैठ जाता है, द्वेष बैठ जाता है सर के ऊपर, और वो भूल जाता है, बोध भूल जाता है कि वो है क्या, तो वो अनाप शनाप बातें करता है, फिर वो बहस करता है उल्टी सीधी, फिर वो बहस में अपनी इज्जत और बेइज्जती दाव पे लगा लेता है, फिर वो इज्जती बेइज्जती दाव पे लगाता है, वो बढ़ जाती है, फिर वो कहता है भाड़ में गया संगठन और तेल लेने गया संघ, पहले तो मैं ये देखूंगा कि मेरी बेइज्जती किसने की और मेरा इसने बोल कैसे दिया और इसने कह कैसे दिया। थोड़ा ठंडा पानी पी लोगे तो समझ में आ जाएगा कि ये बेकार की बात है, हम मरने वाले हैं, अगर हमको जिंदा रहना है तो हमको एक ही काम करना पड़ेगा, हमको भजन करना पड़ेगा और भज गोविंदम बोलना पड़ेगा। अगर हम भजन करेंगे और भज गोविंदम करेंगे तो हम जीत जाएंगे। पालि में भजन का मतलब होता है संगति करना, और हमारे जो पुराने लोग थे वो हमको बोलते थे भज गोविंदम।